राजा भोज, जो साहित्य और कला के एक महान संरक्षक थे, निम्नलिखित राजवंशों में से किससे संबंधित थे? A Parmar, B Gurjar Pratihara, C Karkota, D Utpal. और इस प्रश्न का सही उत्तर है ए परमार। भोज सी एक हजार दस से एक हजार पचपन ईसा पूर्व परमारा राजवंश से एक भारतीय राजा थे। उनका राज्य केंद्रीय भारत में मालवा क्षेत्र के आसपास केंद्रित था, जहां उनकी राजधानी धारा स्थित थी।
पन्ना राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? A Rajasthan, B Maharashtra, C Gujarat, D Madhya Pradesh. और इस प्रश्न का सही उत्तर है डी मध्य प्रदेश। पन्ना भारत का बाईसवां बाघ अभयारण्य है और मध्य प्रदेश का पांचवां। रिजर्व विंध्यन रेंज में स्थित है और यह राज्य के उत्तर में पन्ना और छतरपुर जिलों में फैला हुआ है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ इक्यासी में बनाया गया था। रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी? A Rutherford, B Henri Becquerel, C Roentgen, D Einstein. और इस प्रश्न का सही उत्तर है बी हेनरी बेक्वेरेल। इतिहास रेडियो सक्रियता की खोज फ्रांस के वैज्ञानिक हेनरी बेक्वेरल ने एक हज़ार आठ सौ छियानवे में की थी। यदि यह क्रिया स्वतः होती है तो इसे प्राकृतिक रेडियो सक्रियता कहते हैं, जबकि मनुष्य के द्वारा करा जाने पर कृत्रिम रेडियो सक्रियता कही जाती है। प्राकृतिक रेडियो सक्रियता मुख्यतः भारी नाभिकों से होती है। जे बी डनलप ने किसका आविष्कार किया था? A pneumatic rubber tyre, B car music system, C steering wheel, D diesel engine.
और इस प्रश्न का सही उत्तर है A pneumatic rubber tyre. J B Dunlop को वायवीय टायर का आविष्कार करने का श्रेय दिया जाता है, जिसे पहली बार साइकिल में इस्तेमाल किया गया था। इसका पेटेंट उन्हें 7 दिसंबर 1888 को दिया गया था। एक टायर के रूप में अपनी प्रतिस्कंदन क्षमता को बरकरार रखते हुए कटने फटने को सह सकने की रबड़ की क्षमता का श्रेय उन्हीं को दिया जाता है। वायवीय टायरों को डनलप रबड़ और डनलप टायर के नाम से जाना जाता है। निम्न में से किसने उन्नीस सौ नवासी में वर्ल्ड वाइड वेब WWW का आविष्कार किया? A Bill Gates, B Steve Wozniak, C Tim Berners Lee, D Charles Babbage. और इस प्रश्न का सही उत्तर है सी टिम बर्नर्स ली। ब्रिटिश वैज्ञानिक टिम बर्नर्स ली ने सी आर एन में काम करते हुए उन्नीस सौ नवासी में वर्ल्ड वाइड वेब WWW का आविष्कार किया। वेब की कल्पना और विकास मूल रूप से दुनिया भर के विश्वविद्यालयों और संस्थानों में वैज्ञानिकों के बीच स्वचालित सूचना साझाकरण की मांग को पूरा करने के लिए किया गया था।